हेलो स्टूडेंट, आज हम बात करने वाले हैं स्त्री एवं प्रसूति तंत्र के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक असृग्दर के बारे में। असृग्दर क्या होता है उसको समझते हैं। तो इसकी परिभाषा है रजः प्रदीर्यते यस्मात् प्रदर स्तेन सह स्मृत। परिभाषा के अंदर आपको एक श्लोक की छोटी सी लाइन याद करना है, रजः प्रदीर्यते यस्मात् प्रदर स्तेन सह स्मृत। इसका मतलब क्या होता है, असरक या रज का अत्यधिक मात्रा में स्राव होने के कारण इसे असृग्दर या प्रदर कहते हैं। तो असरक मतलब आर्तव का, रज का अत्यधिक मात्रा में स्राव होना क्या कहलाता है, असृग्दर कहलाता है, जिसको प्रदर भी बोलते हैं। जो मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग है उसका ज़्यादा होना क्या कहलाता है, असृग्दर कहलाता है। ठीक है, बात करते हैं इसके पर्याय की कि पर्याय क्या होते हैं, असृग्दर, प्रदर और रक्त योनि। तो असृग्दर और प्रदर तो आपको पता ही है। एक और पर्याय होता है इसका रक्त योनि। रक्त योनि इसलिए बोलते हैं क्योंकि योनि मार्ग से ज़्यादा रक्त की प्रवृत्ति हो रही है, इसलिए इसको बोलते हैं रक्त योनि। चलिए आगे बात करते हैं कि आखिरकार ये होता कैसे है, तो उसको समझते हैं। तो इसके जो निदान है उनको तीन टुकड़ों में तोड़ दिया गया है, आहारज, विहारज और व्याधिज। आहार कौन कौन सा आहार लेने की वजह से असृग्दर हो सकता है, किस प्रकार का विहार करने से असृग्दर हो सकता है और किस प्रकार की व्याधि होने से असृग्दर हो सकता है, उसको हम देखेंगे। तो आहारज के अंदर लिखना है अत्यधिक कटु अम्ल लवण रस का सेवन करने से, अत्यधिक कटु अम्ल लवण रस का सेवन करने से। ठीक है, तो ज़्यादा कटु अम्ल लवण रस युक्त द्रव्यों का या पदार्थों का सेवन किया जाएगा तो क्या हो जाएगा, असृग्दर हो सकता है, क्योंकि पित्त की वृद्धि हो जाएगी और पित्त की वृद्धि होने से रक्त की दुष्टि होकर असृग्दर हो सकता है। क्योंकि जो पित्त और रक्त होते हैं वो हम जानते हैं कैसे होते हैं, समतुल्य होते हैं। इसको मैंने अभी पिछले वीडियो में जब आ, हमने आर्तव व्यापद पढ़ा था वहाँ भी आपको डिफाइन किया था। आगे बात करते हैं, सेकंड है गुरु विदाही गुण प्रधान प्रधान द्रव्य। गुरु विदाही गुण प्रधान द्रव्यों का सेवन करने से। अब ज़्यादा गुरु द्रव्यों का सेवन कर रहे हैं, विदाही गुण वाले द्रव्यों का सेवन कर रहे हैं तो भी असृग्दर हो सकता है। सूरा, शुक्त आदि का सेवन करने से, तो ये भी पित्तवर्धक होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर वैसे तो जो असृग्दर होता है वो सन्निपातज भी होता है, वात पित्त कफ से भी होता है। तो यहाँ पर तीनों दोषों से मिले जुले लक्षण भी आपको, मिले जुले निदान भी आपको देखने को मिल सकते हैं, तो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, आगे बात करें विहारज, तो अत्यधिक मैथुन करने से, अत्यधिक मार्ग गमन करने से, ज़्यादा चलने से, अति भार वहन, ठीक है, ज़्यादा वेट को उठाकर चलने से भी यहाँ पर असृग्दर हो सकता है। अब बात करते हैं व्याधिज। व्याधिज के अंदर कौन कौन सी व्याधि की वजह से असृग्दर हो सकता है, तो गर्भपात। ठीक है, एबॉर्शन की वजह से हम जानते हैं कि ब्लीडिंग होती है, तो गर्भपात होने की वजह से, एबॉर्शन होने की वजह से भी यहाँ पर क्या हो सकता है, ज़्यादा ब्लीडिंग हो सकती है, उसको असृग्दर बोल सकते हैं।
एक और है बंध्या स्त्रियों की शीरवहा नाड़ियों के वात से परिपूरित होने से। तो देखिए ये जो इसको समझने के लिए वापस हमें फर्स्ट ईयर के अंदर जाना पड़ेगा। वहाँ पर आपने क्रिया शरीर के अंदर जब स्तन्य निर्माण पढ़ा होगा तो वहाँ पर आपने देखा होगा कि आर्तव जो बनता है, जो आर्तव बनता है उसके अंदर जो रक्त रहता है वो दो टुकड़ों में टूटा हुआ रहता है। आधा जो ब्लड होता है वो मोस्ट ऑफ जो ब्लड होता है वो आर्तव बनाता है और वो उसका कुछ हिस्सा क्या करता है, शीर वहाँ नाड़ियों में होता हुआ स्तन में इकट्ठा होके स्तन्य मतलब मिल्क फॉर्मेशन करवाता है, ऐसा ayurveda मानता है। तो यही कह रहे हैं कि जो बंध्या स्त्रियां हैं जिनके अंदर क्या है प्रजनन क्षमता नहीं है, जो बच्चे को पैदा नहीं कर सकती, उनके अंदर क्या होगा, जो शीर वहाँ नाड़ियाँ रहती है, ठीक है, जो हमारा स्तन्य निर्माण करने वाली मिल्क प्रोडक्शन करने वाली जो नाड़ियाँ रहती है वो क्या हो जाती है, वात से परिपूरित हो जाती है। तो वात से ब्लॉकेज होने की वजह से जो आर्तव का हिस्सा, जो ब्लड का हिस्सा वहाँ ऊपर जाने वाला था किसके लिए, मिल्क प्रोडक्शन के लिए, वो ऊपर नहीं जा पाता क्योंकि शीरवाह नाड़ियाँ कैसी हो गई है, ब्लॉकेज हो गई है। तो वो जो ब्लड था वो भी किसके द्वारा निकलेगा, वजाइना के थोड़ा बाहर निकलेगा, इसलिए उस, उसको क्या बोल दिया, असृग्दर बोल दिया, क्योंकि वो क्या है, एक्सेसिव ब्लीडिंग हो जाएगी। आगे बात करते हैं संप्राप्ति की कि भाई कैसे असृग्दर होता है। तो सबसे पहले तो आपने निदान का सेवन किया, निदान का सेवन करने से वात दोष प्रकोपित होता है और रक्त दूषित होता है। क्या हुआ, निदान का सेवन किया, निदान का सेवन करने से वात दोष प्रकोपित हुआ और रक्त दोष भी दूषित हुआ। आगे बात करें, प्रकोपित वात द्वारा दूषित रक्त की प्रमाणतः वृद्धि की गई। ध्यान से पढ़ना वर्डिंग को, यहाँ पर इसको डायरेक्ट आप पढ़ के सोच रहे होंगे कि वात ने ब्लड को बढ़ा दिया, ठीक है, वात ने ब्लड को नहीं बढ़ाया, वात ने क्या किया, दूषित वात था, उस दूषित वात ने बॉडी के अंदर जो नॉर्मल वॉल्यूम का ब्लड पड़ा हुआ था, जो सही था, ठीक है, जिस ब्लड के अंदर एबनॉर्मेलिटी नहीं थी, उसको एबनॉर्मलिटी करके, उसको एबनॉर्मल करके एबनॉर्मल ब्लड की क्वांटिटी को यहाँ बढ़ाया है। ध्यान से पढ़ना है, एबनॉर्मल जो ब्लड क्वांटिटी है उसको बढ़ाया है, प्योर ब्लड को इम्प्योर करके इम्प्योर ब्लड की क्वांटिटी को बढ़ाया है, ठीक है, समझ में आ रहा है। निदान सेवन किया, वात कर प्रकोपित हुआ, उसने क्या किया, रक्त को भी दूषित किया। प्रकोपित वात ने दूषित रक्त, इम्प्योर ब्लड की क्वांटिटी प्रमाणतः वृद्धि कर दी, उसमें वृद्धि कर दी, ठीक है। अब वृद्ध रक्त, जो बढ़ा हुआ रक्त है, वृद्ध रक्त का गर्भाशयगत शिराओं में आश्रित होना, तो ये जो बढ़ा हुआ रक्त है कहाँ जाकर एक्यूमुलेट हो जाता है या स्थान संश्रित हो जाता है, गर्भाशय में जाके, यूट्रस में जाके, और वहाँ से क्या होगा, रज की मात्रा में शीघ्र वृद्धि, तो जो रज है, जो आर्तव है, उसकी मात्रा बढ़ जाएगी क्योंकि वहाँ पर एक्सेसिव ब्लड आ चुका है, तो रज की मात्रा में वृद्धि हो जाएगी और उससे क्या होगा, वजाइना के द्वारा रज का अत्यधिक मात्रा में स्राव होगा, जिसी को हम क्या बोल रहे हैं, असृग्दर प्रदर। संप्राप्ति समझ में आ रही है, निदान सेवन, वात प्रकोपित हुआ, साथ में रक्त भी दूषित हुआ, वात ने क्या करा, जो दूषित रक्त था उसके प्रमाणतः वृद्धि गई कर दी गई, जो बढ़ा हुआ, जो उसने वात ने प्रमाणतः वृद्धि करी थी दूषित रक्त की, वो कहाँ चला गया, गर्भाशय में, मतलब यूट्रस में, और वहाँ जाके उनकी सिराओं में जाके स्थान संश्रित हो गया और क्या हो जाएगा, वो जो ब्लड है आर्तव की जो मात्रा है उसमें वृद्धि करेगा, जिससे क्या हो जाएगा, वजाइना से एक्सेसिव ब्लड एक्सक्रीट आउट होगा। उसी को हम क्या बोल रहे हैं, असृग्दर बोल रहे हैं। यहाँ पर देख लीजिए षट क्रियाकाल की अवस्था भी समझ लीजिए। निदान सेवन के अंदर क्या होगा, संचयावस्था, दोषों की संचयावस्था। सेकेंड जो वात प्रकोपित और रक्त दूषित हो रहा है वो कौन सी है, प्रकोपावस्था, क्योंकि यहाँ दोष प्रकोपित हो रहे हैं। फिर देखिए तीसरी कंडीशन में क्या हो रहा है कि फैलता हुआ वात पूरे शरीर के अंदर है, तो वो फैलता हुआ क्या कर रहा है, रक्त को दूषित कर रहा है, तो ये कौन सी हो गई, प्रसरावस्था। और आगे बात करें क्या, अब कहाँ जाके, गर्भाशय में जाके इकट्ठा हो गया, स्थान संश्रय कर लिया, तो स्थान संश्रयावस्था। और लास्ट में क्या होगा, व्यक्तावस्था, मतलब हमें लक्षण दिखेंगे कि ब्लड क्या हो रहा है, वजाइना के थ्रू बाहर निकल रहा है, एक्सक्रीट आउट हो रहा है, तो उसको क्या बोल देंगे, व्यक्तावस्था। भेदावस्था नहीं ली जाती, क्योंकि भेदावस्था कब ली जाती है, जो क्रोनिक कंडीशन हो जाती है, उपद्रव वाली कंडीशन हो जाती है, वहाँ पर भेद की अवस्था ली जाती है, वरना व्यक्तावस्था जो षटक्रिया काल की पांच अवस्था होती है उसी में डिजीज़ उत्पन्न हो जाती है। चलिए आगे बात करते हैं इसके भेद की। तो आचार्य चरक ने असृग्दर के चार भेद माने हैं, वातज, पित्तज, कफज और सन्निपातज। ठीक है, कौन कौन से भेद हैं, वातज, पित्तज, कफज और सन्निपातज। आगे बात करते हैं इसके सामान्य लक्षण की, कि हमें लक्षण क्या देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहला लक्षण है रजः स्त्राव काल में रक्त की अत्यधिक प्रवृत्ति होना। तो वो तो बोल ही रहे हम, असृग्दर का मतलब ही क्या होता है, अत्यधिक मात्रा में रज का निकलना, आर्तव का निकलना क्या कहलाता है, असृग्दर। तो यहाँ पर रजः स्त्राव काल क्या हो गया, जो ब्लीडिंग टाइम है, तीन से पाँच दिन का जो टाइम है उसमें ज़्यादा ब्लड का लॉस होना क्या कहलाता है, हमारा असृग्दर, ये इसका लक्षण है। सेकंड पॉइंट देखिए, आचार्य सुश्रुत एवं वाग्भट के अनुसार ऋतुकाल में अत्यधिक मात्रा में अत्यधिक काल तक एवं ऋतुकाल के अतिरिक्त भी आर्तव की प्रवृत्ति। तो आचार्य सुश्रुत यूँ कहते हैं और आचार्य वाग्भट ये कहते हैं कि भाई आचार्य चरक यूँ बोल रहे हैं कि क्या हो रहा है, खाली रजस्राव, खाली जो ब्लीडिंग टाइम है दो तीन से पाँच दिन का उसमें हो रहा है। लेकिन सुश्रुत और आचार्य वाग्भट ऐसा कहते हैं कि नहीं, उसमें तो होगा ही होगा, लेकिन लंबे समय तक होगा और आर्तव का जो ब्लीडिंग, हमारा जो रजस्राव काल का जो टाइमिंग तीन से पाँच दिन, उसके अतिरिक्त भी ब्लीडिंग हो सकती है। चलिए आगे बात करें, नेक्स्ट देखने को मिलेगा अंगमर्द, पूरे शरीर के अंदर वेदना होना, साथ ही साथ वेदना होगी और गर्भाशय में अत्यधिक शूल होना, क्योंकि हो ही कहाँ पे रहा है, गर्भाशय के अंदर समस्या हो रही है, एंडोमेट्रियम से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो होगा कहाँ, गर्भाशय में अत्यधिक शूल होना। चलिए ये तो होगा सामान्य लक्षण कि भैया पहले क्या हो रहा है, रजस्राव काल में रक्त की अत्यधिक प्रवृत्ति हो गई। फिर सुश्रुत और वाग्भट कहते हैं कि भाई ब्लीडिंग, मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग के टाइम तो ब्लीडिंग होएगी सही, लेकिन ज़्यादा होगी और मेंस्ट्रुअल साइकिल के अतिरिक्त भी क्या हो सकता है, ब्लीडिंग हो सकती है। अंग मर्द वेदना देखने को मिल सकती है और गर्भाशय में अत्यधिक शूल भी देखने को मिल सकता है। आगे बात करते हैं विशिष्ट लक्षण।
विशिष्ट लक्षण के अंदर देखिए वातज असृग्दर, वातज असृग्दर के अंदर पहला पॉइंट है हृदय, कटी, वंक्षण, पार्श्व, पृष्ठ, श्रोणी में वात के प्रकोप के कारण तीव्र वेदना होना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगी, वात की वजह से वेदना होगी। अब वेदना याद करिए कहाँ कहाँ पे, हृदय के अंदर, खाली यही अलग जाएगा, बाकी आप सब समझ जाएंगे। हृदय के अंदर वेदना हो रही है, बाकी देखिए कटी प्रदेश। अब गर्भाशय के आसपास का हिस्सा देख लीजिए आप, जहाँ यूट्रस है उसके आसपास का एरिया देख लीजिए, वहीं पर वेदना होगी। कटी मतलब कमर के अंदर, वंक्षण, वंक्षण मतलब हिप के जस्ट ऊपर वेदना होगी, पार्श्व मतलब साइड के अंदर लेटरल साइड, ठीक है, पृष्ठ मतलब पीठ में, श्रोणी मतलब जो पेल्विक गर्डल है वहाँ पर क्या हो जाएगा, तीव्र वेदना होगी। यहाँ पर जितना एरिया आपको याद हो जाए उतना लिख देना, कोई ज़रूरी नहीं है कि सारे ही आप लिखें। तो पहला क्या हो रहा है, वेदना हो रही है भाई, कहाँ कहाँ पे, हृदय के अंदर, कटी के अंदर, कमर के अंदर, वंक्षण मतलब हिप वाले एरिया में, पार्श्व मतलब लेटरल साइड, पृष्ठ मतलब पीठ, श्रोणी मतलब पेल्विक गर्डल के अंदर। चलिए आगे बात करते हैं, गुण कौन से देखने को मिलेंगे, जो रजस्राव हो रहा है वो कैसा रहेगा, फेनिल मतलब झागदार, तनु मतलब पतला और रुक्ष गुण लिए हुआ रहेगा। तो यहाँ पर पहली हो गई वेदना, कहाँ कहाँ वेदना हो गई वो देख लीजिए। सेकंड में गुण देख लीजिए कि जो आर्तव स्राव होगा, जो ब्लीडिंग हो रही है वो कैसी रहेगी, फेनिल गुण, तनु और रुक्ष रहेगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए कलर कैसा रहेगा, श्याववर्णी काला, अरुणवर्णी रहेगा। किंशुकोदक मोस्ट इंपोर्टेंट ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है, किंशुकोदक सदस्य, किंशु दोष का, किंशुकोदक का मतलब होता है पलाश पुष्प। पलाश पुष्प कैसा रहता है, लाइट ऑरेंज कलर का, इस तरह का यहाँ ब्लड देखने को मिलेगा, वो कैसा रहेगा, तो यहाँ पर श्याववर्णी, अरुणवर्णी, किंशोदक मतलब पलाश पुष्प सदस्य, वेदना युक्त अथवा वेदना रहित रजस्राव देखने को मिलेगा। पहले में वेदना हो गई, दूसरे में गुण देख लिया, तीसरे में कलर देख लिया, ठीक है। फोर्थ देखिए मांस के धोवन सदृश आर्तव स्राव, तो मांस के धोवन के सदृश यहाँ पर आर्तव का स्राव हमको देखने को मिलेगा। ये कैसा हो गया, स्पेसिफिक लक्षण। जैसा कि मैंने आपने मेरा पिछला वीडियो देखा हो आर्तव व्यापद, उसके अंदर मैंने बोला था पहले के अंदर वर्ण वेदना, सेकंड के अंदर हम देख रहे थे गुण, थर्ड के अंदर कलर, फोर्थ के अंदर स्पेसिफिक पॉइंट। तो यहाँ पर भी वही सीक्वेंस है। पहले के अंदर हमने वेदना देख ली, कहाँ कहाँ वेदना हुई, दूसरे के अंदर गुण देख लिया, तीसरे के अंदर कलर और चौथे के अंदर क्या देख लिया, स्पेसिफिक पॉइंट देख लिया। चलिए पित्त, पित्तज असृग्दर, इसके अंदर क्या होगा, पहले के अंदर क्या होगा, पित्तजन्य दाह आदि लक्षणों से युक्त अत्यधिक वेग से रक्तस्राव। तो यहाँ पे वात का मोस्ट इंपॉर्टेंट लक्षण क्या होता है, शूल। तो वातज असृग्दर के अंदर क्या हो रहा था, वेदना हो रही थी, लेकिन पित्त का स्पेसिफिक लक्षण क्या होता है, दाह होना। तो यहाँ पर क्या मिलेगा, पित्तजन्य दाह देखने को मिलेगा और अत्यधिक वेग के साथ रक्तस्राव होगा।
सेकंड क्या है, गुण। गुण क्या देखने को मिलेगा, उष्ण स्राव, जो स्राव निकलेगा वो कैसा रहेगा, उष्ण रहेगा। आगे बात करें कलर कैसा रहेगा, नील, पीत, असित। असित का मतलब होता है काला या कृष्णाभ रक्त का अत्यधिक मात्रा में बार बार वेदना के साथ स्राव। तो वहाँ पर क्या हो रहा था, हमारे वात के अंदर शाहवर्णी, अनु अरुणवर्णी, किंशोदक के सदृश वेदना के साथ या वेदना के बिना क्या हो रहा था, रक्तस्राव हो रहा था। लेकिन यहाँ पर नीला, पीला, काले कलर का, असित कलर का कैसा हो रहा है, रक्तस्राव अत्यधिक मात्रा में क्या हो रहा है, बार बार वेदना के साथ स्राव होता है। और स्पेसिफिक लक्षण, स्पेसिफिक पॉइंट क्या देखने को मिलेंगे, यहाँ पर ज्वर और तृष्णा हमको देखने को मिलेगी। आगे बात करते हैं कफज असृग्दर के अंदर क्या देखने को मिलेगा, तो श्लेष्मा मिश्रित तथा अल्प पीड़ा के साथ गाढ़े रक्त का स्राव होना। तो कफ का मतलब क्या, श्लेष्मा, म्यूकस, ठीक है। तो श्लेष्मा मिश्रित मतलब म्यूकस जिसके अंदर मिला हुआ हो ऐसा, अल्प पीड़ा के साथ थोड़ी कम वेदना होगी और गाढ़ा रक्त निकलेगा। गाढ़ा क्यों, क्योंकि कफ का गुण ही क्या होता है, भारीपन, ठीक है, गुरुता होती है इसके अंदर। तो श्लेष्मा मिश्रित अल्प पीड़ा के साथ गाढ़े रक्त का स्राव होगा। गुण देख लीजिए उस स्राव के कैसे गुण होंगे, गुरु रहेगा, स्निग्ध रहेगा, पिच्छिल मतलब चिपचिपा रहेगा और शीतल स्राव रहेगा। तो गुरु तो कफ का गुण है ही है, स्निग्ध भी कफ का गुण है, पिच्छिल भी कफ का गुण है और शीतल भी कफ का गुण है। तो गुरु, स्निग्ध, पिच्छिल और शीतल स्राव देखने को मिलेगा। कलर की बात करें तो पांडुवर्णी यहाँ पर क्या हो जाएगा, स्राव देखने को मिलेगा। और स्पेसिफिक पॉइंट के अंदर लिखना है मोस्ट इंपोर्टेंट, पुलाक तोय तुच्छ धान्य के धोवन के सदस्य रक्त स्राव। अब पुलाक तोय का मतलब क्या होता है, जब हम चावल को उबाल लेते हैं, जो पका हुआ चावल रहता है उसके अंदर से जो पानी निकलता है वो पानी कैसा रहता है, थोड़ा गंदला रहता है, मटमेला पानी रहता है, वाइटिश कलर का, उसी को बोलते हैं पुलाक तोय। तो ऐसा वाइटिश कलर का डिस्चार्ज यहाँ पर कफज असृग्दर के अंदर देखने को मिलेगा। चलिए आगे बात करते हैं सन्निपातज असृग्दर। सन्निपातज असृग्दर क्या होता है, तीनों दोषों के मिश्रित लक्षण एक साथ मिलते हैं। यहाँ पर क्या होगा, तीनों दोषों के मिश्रित लक्षण एक साथ मिलते हैं क्योंकि तीनों दोषों की प्रधानता होगी इसके अंदर। यहाँ पर स्पेसिफिक पॉइंट ध्यान में रखना है, सर्पी मतलब घी, मज्जा, वसा के सदृश अत्यंत तीव्र वेग से आर्तव स्राव होता है। यहाँ पर आर्तव स्राव कैसा देखने को मिलेगा, सर्पी मतलब घी के समान, मज्जा के समान, वसा के समान दिखने वाला अत्यंत तीव्र वेग के साथ आर्तव का स्राव होगा। तो इस तरह से आपके विशिष्ट लक्षण कंप्लीट होते हैं। चलिए आगे बात करते हैं साध्यता असाध्यता की, कौन साध्य है और कौन असाध्य है। तो जो वातज, पित्तज, कफज असृग्दर है वो साध्य होते हैं और जो सन्निपातज असृग्दर होता है वो असाध्य होता है। क्या बोल रहा हूं मैं, वातज, पित्तज, कफज असृग्दर साध्य होते हैं और सन्निपातज असृग्दर असाध्य होता है। आगे बात करते हैं इसकी चिकित्सा की कि चिकित्सा क्या करना है। तो सर्वप्रथम निदान परिवर्जन, जिस का, जिन कारणों की वजह से हो रहा है उन कारणों को आप सबसे पहले छोड़ दो, उनको स्किप करो। तो सर्वप्रथम निदान परिवर्जन। सेकंड, दोषों के अनुबंध का ज्ञान करके दोषानुसार रक्त स्थापन चिकित्सा। अब इसका मतलब क्या, दोषों के अनुबंध, अनुबंध का मतलब किस दोष की प्रधानता है, उसका ज्ञान करो सबसे पहले। उसके बाद पता चल गया कि ये दोष है तो उसके बाद उस दोष के अनुसार रक्त स्थापन, रक्त स्थापन मतलब रक्त को रोकना, रक्त का स्तंभन करना, क्योंकि रक्त ज़्यादा निकल रहा है तो रक्त को रोकने की चिकित्सा करेंगे। आगे देखिए योनि व्यापद अध्याय के अंतर्गत वर्णित चिकित्सा का दोषानुसार प्रयोग करना। तो योनि व्यापद रोग जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो उसके अंदर वात पित्त कफ के अंदर सन्निपातज के अंदर जो हम चिकित्सा पढ़ते हैं वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हो, ऐसा ये बता रहे हैं। साथ ही साथ बस्ती चिकित्सा का प्रयोग करना है और आचार्य काश्यप के अनुसार विरेचन हितकारी है। तो लगभग आपके आर्तव व्यापद की चिकित्सा जो थी उससे ही मिलती जुलती है। वहाँ पर भी बस्ती यूज़ कर रहे थे, वहाँ भी आचार्य काश्यप विरेचन के लिए बोल रहे थे, वहाँ भी योनि व्यापद के योगों को प्रयोग करने के लिए बोला जा रहा था। खाली यहाँ पर कुछ चेंजेस हो गए हैं। एक सबसे पहला निदान परिवर्जन, तो वो तो सभी डिजीज़ के अंदर करना चाहिए हमको। और एक हमने देखा यहाँ पर कि दोषों का अनुबंध मतलब पता करना कि कौन से दोष की प्रधानता है और उसके अनुसार ब्लड को रोकने के लिए प्रयास करना चाहिए। अब बाह्य प्रयोगार्थ औषधियाँ, बाह्य प्रयोगार्थ औषधियाँ क्या क्या हो सकती है? व्याघ्र नखी एक ड्रग होती है, तो व्याघ्र नखी की उत्तर दिशा की ओर स्थित मूल मतलब उत्तर दिशा की ओर स्थित जड़ को उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में लेकर कटी मतलब कमर में बांधने से असृग्दर का नाश हो जाता है। तो क्या बोल रहे हैं, व्याघ्र नखी की उत्तर दिशा की ओर स्थित मूल को उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में लेकर कटी के ऊपर बांधने से असृग्दर का नाश हो जाता है। आगे बात करें, शतपुष्पा तेल का अभ्यंग करवा सकते हो आप, शतपुष्पा तेल का नस्य दे सकते हो और बस्ती प्रयोग के अंदर विशेषतः उत्तर बस्ती का प्रयोग कर सकते हो, जैसा कि हम आर्तव व्यापद के अंदर कर रहे थे तो यहाँ पर भी उत्तर बस्ती का यूज़ कर सकते हो। और एक एग्जाम्पल दे देते हैं बस्ती का, मुस्तादी या अपना बस्ती, तो वहाँ पर भी हमने पढ़ी थी मुस्तादी या अपना बस्ती और जीवंत्यादि अनुवासन बस्ती, तो वो भी यहाँ पर भी आप यूज़ कर सकते हो। आगे देखें, ये तो बाह्य प्रयोग के लिए हो गई। आभ्यंतर प्रयोगार्थ औषधियाँ कौन कौन सी रहेगी, तो तेल यूज़ करना है शतपुष्पा तेल, ठीक है, वटी यूज़ करना है चंद्र प्रभावटी, जो क्या है यूरिनरी ट्रैक्ट के लिए लाइक एंटीबायोटिक वर्क करती है। घृत यूज़ करना है शतावरी घृत, और मोस्ट इंपॉर्टेंट रस औषधि यूज़ होगी यहाँ पर पदर प्रदरांतक लोह, ठीक है। तो क्या है, तेल कौन सा, शतपुष्पा तेल, वटी कौन सी, चंद्र प्रभा वटी, घृत कौन सा, शतावरी घृत, और मेन रसौषधि जो यूज़ होगी यहाँ पर वो है प्रदरांतक लोह। ये हो गया। चलिए आगे बात करते हैं दोषानुसार विशिष्ट चिकित्सा कि कौन से असृग्दर के अंदर कौन सा स्पेसिफिक हम चिकित्सा कर सकते हैं। तो वातज असृग्दर के अंदर राजादन और कपित्त पत्र कल्क को घृत में भूनकर सेवन करना चाहिए। वातज असृग्दर के अंदर क्या करना चाहिए, राजादन और कपित्त पत्र कल्क को घृत में भूनकर सेवन करना चाहिए। पित्तज असृग्दर के अंदर क्या करना चाहिए, वासा घृत का प्रयोग करना चाहिए। कफज असृग्दर के अंदर रोहितक रस का मध्य के साथ पान कराना चाहिए। कफज असृग्दर के अंदर क्या करना है, रोहितक रस का मध्य के साथ पान कराना चाहिए। और सन्निपातज असृग्दर के अंदर रसांजन और तंडुलीय मूल को मधु के साथ मिलाकर तंडुलक, तंडुलोदक से पान करवाना चाहिए। क्या करना है, रसांजन और तंडुलीय मूल को मधु के साथ मिलाना है और तंडुलोदक से पान करवाना है। और यहाँ पर एक और चीज़ है, यहाँ पर आचार्य चरक ने भेद तो चार ही माने हैं, लेकिन चिकित्सा के अंदर एक वात पित्तज असृग्दर का भी वर्णन किया है। इसके अंदर क्या करना है आपको, राजादन और कपित्त पत्र कल्क को घृत में भूनकर सेवन करना है। जिस तरह से वातज असृग्दर के अंदर कर रहे थे, ठीक वही चिकित्सा वात पित्तज असृग्दर की भी होगी। अब यहाँ पर वातज पित्तर कफज और सन्निपातज असृग्दर के अंदर जो योग है, जो मैंने बताई चिकित्सा, इसको याद करने की एक ट्रिक है, राजा के वारिस रोहित राज करेंगे। ठीक है, तो राजा कोई राजा है, उसका एक वारिस है जिसका नाम क्या है, रोहित। तो राजा के मरने के बाद कौन राज करेगा, उसका वारिस रोहित राज करेगा। तो ट्रिक याद करना है, राजा के वारिस रोहित राज करेंगे। तो राजा के राजा से याद करना है राजादन, और के से याद करना है कपित्त पत्र को कल्क के साथ भूनकर यूज कर दिया। वारिस से याद करना है पित्तज असृग्दर के अंदर वासाघृत, ठीक है। रोहित से याद करना है कफज असृग्दर के अंदर रोहितक रस, और सन्निपातज असृग्दर के अंदर राज से याद करना है रसांजन। तो आपको दिमाग में आ जाएगा कि कौन सी चिकित्सा किसके अंदर करना है। इस तरह से आपका असृग्दर कंप्लीट होता है।
तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। यदि आप मास्टरमाइंड चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो का अपडेट आपको मिलती रहे। Thank you.